नमस्कार, नागपुर हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
महाराष्ट्र विधान परिषद के नागपुर स्थानीय निकाय निर्वाचन क्षेत्र के लिए शुक्रवार को शांतिपूर्ण तरीके से मतदान हुआ। इस चुनाव में कुल 560 मतदाता थे। इनमें से पाँच यानी अट्ठानवे दशमलव नौ तीन प्रतिशत मतदाताओं ने मतदान किया। विभिन्न कारणों से छह मतदाता वोट नहीं डाल सके। वोटों की गिनती 14 दिसंबर को जिलाधिकारी कार्यालय के बचत भवन में होगी। जिला निर्वाचन अधिकारी एवं कलेक्टर आर विमला ने चुनाव आयोग को मतदान प्रक्रिया पूरी होने के बाद भेजी रिपोर्ट में शांतिपूर्ण तरीके से मतदान संपन्न होने की बात कही है। इस बार विधान परिषद चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार तथा पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर कृष्णराव जी बावनकुले और मंगेश सुधाकर देशमुख मैदान में थे। शुक्रवार देर रात तक बचत भवन के स्ट्रांग रूम में मतपेटियों को इकट्ठा करने का काम जारी था। अगले चार दिनों तक इस जगह की मतपेटियां कड़ी पुलिस सुरक्षा में रहेगी। इस चुनाव में नागपुर में शहर तहसील कार्यालय, नागपुर ग्रामीण तहसील कार्यालय व कामठी छोड़कर नागपुर शहर का एक अन्य मतदान केंद्र सहित नरखेड़, काटोल, सावनेर, रामटेक, कलमेश्वर, उमरेठ, कन्हान, मौदा, बुट्टीबोरी, पारशिवनी, वानाडोंगरी में 100 प्रतिशत मतदान हुआ। मतदाताओं ने काफी उत्साहपूर्ण तरीके से मतदान प्रक्रिया में हिस्सा लिया। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की सांसद खेल महोत्सव की अवधारणा से नागपुर शहर में चौथी बार सांसद खेल महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। सांसद खेल महोत्सव के तहत जल्द ही शहर में विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाएगा। इसी सिलसिले में शुक्रवार को नागपुर के महापौर दयाशंकर तिवारी ने सीताबर्डी स्थित ग्लोबल मॉल में सांसद खेल महोत्सव समिति के कार्यालय का उद्घाटन किया। इस अवसर पर भाजपा नागपुर शहर के अध्यक्ष एवं विधायक प्रवीण दटके, विधायक नागो गाणार, सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे, सांसद खेल महोत्सव समिति के संयोजक पूर्व महापौर संदीप जोशी मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की अवधारणा के तहत शुरू किया गया सांसद खेल महोत्सव उभरते खिलाड़ियों के लिए एक मंच बन गया है। इस महोत्सव के माध्यम से नागपुर शहर को कई गुणवत्ता वाले खिलाड़ी मिले, जिन्होंने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना और अपने देश का नाम रोशन किया। नागपुर के खिलाड़ियों ने क्रिकेट, बैडमिंटन, शतरंज, मुक्केबाजी, तैराकी, साइकिलिंग जैसे विभिन्न खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। बड़े पैमाने पर सफलता हासिल करने वाले ये खिलाड़ी शहर की गलियों और मैदानों पर खेलने वाले कई लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बन चुके हैं। हाल ही में राज्य के ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने खापरखेड़ा पावर स्टेशन पहुंचकर वहां पर स्थापित कन्वेयर बेल्ट का निरीक्षण किया। उन्होंने उपकरणों के इलेक्ट्रिकल और फायर ऑडिट कराने के भी निर्देश दिए। इस अवसर पर निदेशक संचालन चंद्रकांत थोटवे, कार्यकारी निदेशक प्रभारी प्रकाश खंडारे, मुख्य अभियंता राजू घुगे उपस्थित थे। इस अवसर पर डॉक्टर राउत ने आग लगने के सही कारणों का पता लगाने के लिए विशेषज्ञों की मदद लेने के निर्देश दिए। अगले दस दिनों में दो कन्वेयर बेल्ट में से एक को बहाल कर बिजली उत्पादन को दोबारा शुरू करने हेतु दिन रात काम करने के निर्देश दिए।
उन्होंने महाजेनको प्रबंधन को स्थिति को सुधारने और दीर्घकालीन उपाय करने के लिए निदेशकों की एक समिति बनाने का निर्देश दिया, ताकि ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति न हो। प्रारंभ में मुख्य अभियंता राजू गुघे ने आग लगने के कारण के बारे में अवगत कराया, जबकि निदेशक चंद्रकांत थोटवे ने जल्द से जल्द बिजली उत्पादन बहाल करने के लिए युद्धकालीन तत्परता के साथ काम करने की योजना पर प्रकाश डाला। इस अवसर पर मुख्य अग्निशमन अधिकारी एवं सलाहकार शशिकांत पापड़े, अरुण पेटकर, प्रफुल्ल कुटेमाटे और पावर स्टेशन के अधिकारीगण उपस्थित थे। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के प्रकोप को ध्यान में रखते हुए नागपुर महानगर पालिका ने मनपा क्षेत्राधिकार के अंतर्गत पहली से सातवीं कक्षा तक की क्लासेस शुरू करने के निर्णय को 15 दिसंबर तक स्थगित कर दिया है। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने शुक्रवार को इस संबंध में आदेश जारी किया। 15 दिसंबर के बाद कोरोना को लेकर स्थिति की समीक्षा करने के बाद ही आगे के आदेश जारी किए जाएंगे। हालांकि मनपा क्षेत्र में आठवीं से बारहवीं तक की कक्षाएं पहले की तरह ही नियमित रूप से जारी हैं। महाराष्ट्र सरकार ने पहली से सातवीं कक्षा के क्लासेस शुरू करने के निर्देश दिए थे, लेकिन मनपा आयुक्त ने नए कोरोना संस्करण के खतरे के मद्देनजर इन कक्षाओं के क्लासेस शुरू करने के निर्णय को स्थगित कर दिया है। ये निर्णय नगर आयुक्त द्वारा संक्रामक रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे और आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत लिया गया है। शिक्षा विभाग द्वारा जारी सर्कुलर के अनुसार कक्षा पहली से सातवीं तक की नियमित कक्षाएं अगले आदेश तक पूरी तरह बंद रहेगी। हालांकि इन कक्षाओं की ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी। इस संदर्भ में समय समय पर जारी किए गए मनपा प्रशासन के दिशा निर्देश के अनुसार तमाम स्कूल प्रशासन को कार्रवाई करनी होगी। म्यूजिशियन फेडरेशन ऑफ इंडिया द्वारा कविवर्य सुरेश भट्ट सभागृह में आयोजित विदर्भ के छोटे उस्ताद कार्यक्रम में चार से नौ वर्ष की आयु वर्ग में सावी तेलंग और 10 से 15 वर्ष की आयु वर्ग में सवानी खंडाले प्रथम विजेता रही। शुक्रवार को रेशिमबाग स्थित सुरेश भट्ट सभागृह में विदर्भ के छोटे उस्ताद कार्यक्रम का ग्रैंड फिनाले हुआ। सभी ने शानदार प्रस्तुति दी। चार से नौ साल के आयु वर्ग में दूसरी विजेता मुक्ता झाड़े और तीसरी विजेता स्वरा लाड बनी। वहीं 10 से 15 साल के आयु वर्ग में दूसरी विजेता अनुश्री केलकर और तीसरी विजेता मृणाल पथाड़े रही। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में अमन कामले, रतनदीप कामले, आईआरएस राजेश रंजन प्रसाद, मुंबई से वीडियो के माध्यम से आईएएस डॉक्टर हर्षदीप कामले और होटल व्यवसायी मनोज रायपुरे मौजूद थे। विदर्भ के युवा कलाकारों को बड़े मंच पर गाने का मौका मिले, इस नेक इरादे से विदर्भ के छोटे उस्ताद कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। इसमें विदर्भ के भंडारा, यवतमाल, अमरावती, वर्धा और चंद्रपुर जिलों के 120 से अधिक बाल गायकों ने भाग लिया। नागपुर शहर के अलावा कामठी तहसील से भी कुछ बच्चों ने इस प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। भारतीय कला, संस्कृति तथा दर्शन के क्षेत्र में विशेष योगदान देने के लिए प्रसिद्ध दार्शनिक तथा महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय वर्धा के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल को प्रथम भारतीय मंडन दर्शन रत्न सम्मान 2021 से नवाजा गया।
बिहार सरकार में कला एवं संस्कृति मंत्री डॉक्टर आलोक रंजन के हाथों ये पुरस्कार प्रदान किया गया। इस अवसर पर विशिष्ट अतिथि पद्मश्री निरंजन गोस्वामी और कार्यक्रम के संयोजक तथा हिंदी विश्वविद्यालय के प्रदर्शनकारी कला विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर ओम प्रकाश भारती उपस्थित थे। बटोही सहरसा द्वारा संस्कृति मंत्रालय, भारत सरकार और कला, संस्कृति एवं युवा विभाग, बिहार सरकार के सौजन्य से आयोजित तीन दिवसीय वैदेही अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव में उक्त सम्मान दिया गया। इस मौके पर वैदेही कला संग्रहालय का लोकार्पण भी किया गया। प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने भारती मंडन के नाम से प्राप्त सम्मान के लिए आयोजन समिति के प्रति आभार व्यक्त किया। उन्होंने माता वैदेही की पावन मिथिलांचल की धरती पर संग्रहालय खोले जाने की पहल की प्रशंसा की और इसके लिए हर संभव सहयोग प्रदान करने का आश्वासन दिया। हेलीकॉप्टर दुर्घटना में शहीद हुए देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत व उनकी पत्नी तथा उनके साथ शहीद हुए भारतीय सेना के अधिकारियों को सीताबर्डी मित्र मंडल द्वारा वेराइटी चौक गांधी प्रतिमा के पास आयोजित एक कार्यक्रम में श्रद्धांजलि अर्पित की गई। उनकी याद में दो मिनट का मौन रखकर वीर जवान अमर रहे, भारत माता की जय का जय घोष हुआ। श्रद्धांजलि कार्यक्रम में दिनेश गावंडे, अमित पाठक, वसीम अंसारी, विनोद माहुले, राजेश जाधव, अजय धुरिया, विनय जैन, संदीप कड़वेकर आदि गणमान्य नागरिक उपस्थित थे। भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की पुण्यतिथि महापरिनिर्वाण दिन के अवसर पर डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर चौक सीए रोड स्थित भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के पुतले को विदर्भ विकास संघर्ष समिति के महासचिव, कांग्रेस हलवा समाज के नेता, विख्यात साहित्यकार रमेश मौंदेकर ने पुष्पहार अर्पित कर आदरांजलि दी। इस अवसर पर फिल्म टीवी अभिनेता अशोक चौहान, धर्मपाल वानखेड़े, सुनील जुनघरे, जागिर बैग, संघर्षित मेश्राम, सुरेंद्र मुंडे, सुनील जायसवाल, गणेश शेंडे, मुकेश तोटेवा सहित अन्य स्थानीय नागरिक उपस्थित थे। महाराष्ट्र राज्य एसटी महामंडल के नागपुर जिला विभागीय यातायात नियंत्रक अधिकारी अपने पद का दुरुपयोग कर कामगारों के मानवाधिकार का हनन कर रहे हैं। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के कामगार आघाड़ी नागपुर महानगर और मानवाधिकार सहायता समूह संस्थान ने उन पर मनुष्यवध का मामला दर्ज करने की मांग को लेकर पारडी थाने में वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक को एक ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में कहा गया है कि महामंडल के विभागीय नियंत्रक नीलेश बेलसरे सहित विभागीय अधिकारी तनुजा कालमेघ उच्च न्यायालय की रिट पिटीशन प्रलंबित होने पर भी कामगारों पर एक तरफा सेवा समाप्ति, नियमित आरोप पत्र जारी करना, तबादले के आदेश जारी करने के माध्यम से आंदोलन रद्द करने पर कामगारों को मजबूर कर रहे हैं, जबकि ये कार्रवाई कानूनी दृष्टिकोण से पूरी तरह से अनुचित है। कामगार आघाड़ी अध्यक्ष भास्कर पराते ने कहा कि इस आंदोलन में कई कामगारों ने आत्महत्या कर ली है। उन्हीं में से एक दिवंगत राम सिंह सूर्यवंशी को 10 दिसंबर से लागू होने वाला तबादला आदेश हाल ही में जारी किया गया था, जिससे सदमे में आकर उन्हें हार्ट अटैक आया और उनकी मौत हो गई। इसी प्रकार की कार्रवाई से सभी कर्मचारी त्रस्त है। वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक को आवेदनकर्ताओं ने ऐसी और घटनाओं से अवगत कराया और कहा कि ये बात उच्च न्यायालय के समक्ष एडवोकेट गुणरत्न के माध्यम से अगली सुनवाई में रखी जाएगी।
आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण नागपुर महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। श्रमण संघी उपाध्याय प्रवर प्रवीण ऋषि महाराज का शुक्रवार को नागपुर नगरी में पहली बार पदार्पण हुआ। महाराज के प्रथम आगमन पर श्री वर्धमान स्थानकवासी जैन श्रावक संघ नागपुर, श्री श्रमण संघ नागपुर अति उत्साहित है। उपाध्याय प्रवर के सानिध्य में वर्धमान नगर स्थित धनसंस लॉन में रविवार को राष्ट्रसंत आचार्य सम्राट आनंद ऋषि महाराज की एक सौ दीक्षा जयंती मनाई गई। प्रवीण ऋषि महाराज शुक्रवार सुबह सदर पहुंचे। इसके बाद कांग्रेस नगर स्थित स्वाध्याय भवन में उनका प्रवचन हुआ। आज स्थानकवासी समाज के पूर्व अध्यक्ष सभापति स्वर्गीय नवलचंद पुगालिया के इतवारी निवास पर सदिच्छा भेंट देकर धनसंस लॉन वर्धमान नगर की ओर प्रस्थान करेंगे। धनसंस लॉन में सोमवार तक विराजमान रहेंगे। रविवार को आचार्य आनंद ऋषि जी की दीक्षा जयंती के अवसर पर गुणानुवाद सहित विविध धार्मिक कार्यक्रम होंगे। चौदह तथा पंद्रह दिसंबर को अणुव्रत भवन हिवरी नगर में वे विराजमान होंगे। श्री वर्धमान स्थानकवासी जैन श्रावक संघ नागपुर और श्री श्रमण संघ नागपुर ने सभी कार्यक्रमों में उपस्थित रहने की विनती जैन समाज के सदस्यों से की है। साध्वी प्रमुखा श्री कनक प्रभा जी के अमृत महोत्सव पर अखिल भारतीय तेरापंथ महिला मंडल द्वारा उन्हें नमन किया गया। वे तेरापंथ धर्म संघ की अष्टम असाधारण साध्वी प्रमुखा है, जो गत पचास वर्षों से नारी चेतना को जागृत करने का अद्भुत कार्य कर रही हैं। उनकी प्रेरणा और प्रोत्साहन भरे मार्गदर्शन में तेरापंथ महिला समाज ने अभूतपूर्व प्रगति की है। महिला समाज अपने संस्कारों और संस्कृति को अक्षुण्ण रखते हुए विकास पथ पर अग्रसर हो, इसके लिए वे अहर्निश प्रयासरत हैं। साध्वी प्रमुखा कनक प्रभा ने कहा कि सफलता के अनेक सूत्र हैं, उनमें पुरुषार्थ का स्थान सर्वोपरि है। व्यवसाय, शिक्षा, अध्यात्म यदि कोई भी क्षेत्र हो, उसमें सफलता तभी मिलती है जब व्यक्ति का अपना पुरुषार्थ होता है। जो पुरुषार्थ को खो देता है उस व्यक्ति का भाग्य भी सो जाता है। मंजिल और सफलता उसी को प्राप्त होती है जो निरंतर प्रयास करता रहता है। आत्मकर्तृत्व का सिद्धांत पुरुषार्थ का मूल मंत्र है। पुरुषार्थी व्यक्ति कभी निराश नहीं होता। जीवन की हर असफलता से प्रेरणा लेकर निरंतर पुरुषार्थ करने वाला व्यक्ति असंभव को भी संभव करके दिखा सकता है। पुरुषार्थ का आधार है आत्मविश्वास। मैं शक्ति संपन्न हूँ, मैं सब कुछ कर सकता हूँ जो मेरे लिए करणीय है। मैं सब कुछ पा सकता हूँ जो मेरे लिए प्राप्त है।
नागपुर महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने शुक्रवार को 10 प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की और छत्तीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने बावन प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। इसी तरह टीम ने गांधीबाग जोन के अंतर्गत पांच पतंग की दुकानों पर कार्रवाई की और 132 पतंग जब्त किए। नियमों का उल्लंघन करने वाले इन दुकानदारों से पाँच हजार रुपए जुर्माना वसूल किया गया। सतरंजीपुरा जोन के अंतर्गत एक दुकान से नब्बे पतंग जब्त कर एक हजार रुपए का जुर्माना एनडीएस दस्ते के सदस्यों ने वसूला। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार तथा उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने ये कार्रवाई की। कुही तालुका में हर साल कम से कम क्षेत्र का साठ फीसदी अनाज बोया जाता है। हरदोली, बोरी, आवरमारा, मांडल और रुयाट के कई किसानों ने एक कंपनी से चंदू छियासठ नामक चावल के एक प्रजाति की बीज लगाई। हालांकि अंतिम चरण तक अनाज की फसल काटी नहीं जाती है, इसलिए पता चला है कि इनमें से 80 से छियानवे प्रतिशत प्रजातियां मिलावटी हैं। नतीजा ये रहा कि इन कई किसानों को धान का एक दाना भी नहीं मिला। मंडल गांव के विनोद पांडुकर ठवकर तथा अजीज कुरैशी और रुयाट की रंजना बोरकर ने इस साल के खरीफ सीजन में पहले चंदू छियासठ किस्म के धान का चयन किया और फिर उसे लगाया। विनोद ठवकर द्वारा 60 किलो, कुरैशी द्वारा 50 किलो और रंजना बोरकर द्वारा इस प्रजाति के बीज के कुछ बैग कृषि सेवा केंद्रों से खरीदे गए थे। बीज कंपनियों और विक्रेताओं द्वारा उन्हें बताया गया था कि ये प्रजातियां मध्यम क्वालिटी की हैं। अधिकारी विलास बोंद्रे को किसानों ने बताया कि निराई, रोपाई, उर्वरकों के प्रयोग, कीटनाशकों के छिड़काव सहित जुताई के अन्य कार्य समय पर नहीं किए जा सके। फसल कटाई भी बहुत देर से ही हो सकी। कृषि अधिकारियों ने फसल का निरीक्षण किया और किसानों की समस्याओं को सुलझाने का आश्वासन दिया। कामठी स्थित दारोगा मस्जिद के पास जमाते इस्लामी हिंदू द्वारा कामठी शाखा कार्यालय में सोमवार, मंगलवार व बुधवार को निःशुल्क टीकाकरण शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर के आयोजन में एनयूएसएम की भी सहायता मिली। चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर शबनम खातून की देखरेख में इस शिविर का संचालन किया गया। शिविर में पहले दिन चौरासी, दूसरे दिन अड़सठ तथा तीसरे दिन तिरसठ ऐसे कुल 215 लोगों का टीकाकरण हुआ। जमाते इस्लामी हिंद कामठी शहर अध्यक्ष मोइनुल हसन ने भी सभी से टीकाकरण शिविर का लाभ लेने की अपील की है। शिविर के सफलतार्थ पूर्व अध्यक्ष मजहर इमाम, अनवरुल हक पटेल, मजहर शरीफ, तलत हकीम, शहजाद पटेल, मोहम्मद असरार ने सक्रिय भूमिका निभाई। साथ ही नगर परिषद अस्पताल से चिकित्सा विभाग की सेविकाएं स्वाति भवसागर, सुमिता वाघमारे, डीईओ चंद्रकांत शिवणकर, आशा वर्कर दिशा नागले, शाहीन बानो, अलका मेश्राम, पुष्पा लिंदमवार आदि ने तकनीकी सहयोग प्रदान किया। अंत में जमात इस्लामी हिंद के शहर अध्यक्ष मोइनुल हसन ने आयोजित शिविर में सभी सहयोगियों के प्रति आभार व्यक्त किया। डाक विभाग द्वारा 1 से 20 दिसंबर के बीच आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। इसके अंतर्गत कामठी प्रधान डाकघर द्वारा तहसील में चौथी से लेकर बारहवीं कक्षा के छात्रों में पोस्टकार्ड वितरित किए जा रहे हैं। देश के स्वतंत्रता संग्राम में भाग ले चुके स्वतंत्रता सेनानी और दो हज़ार सैंतालीस में भारत देश कैसा होगा, इन विषयों पर छात्र पत्र लिखकर प्रधानमंत्री को भेजेंगे।
ज्ञात हो कि डाक विभाग से प्राप्त जानकारी के अनुसार देश भर में 75 लाख पोस्ट कार्ड का वितरण किया जा रहा है। आज शुक्रवार को स्थानीय मेन रोड स्थित सरस्वती विद्यालय में नागपुर ग्रामीण डाक विभाग के अधीक्षक रेखा रिजवी एवं सहायक अधीक्षक जयंत दाऊ के मार्गदर्शन में छात्रों को पोस्ट कार्ड वितरित किए गए। इस अवसर पर कामठी प्रधान डाकघर की महिला कर्मचारी सोनल दोनोड़े द्वारा बनाई गई आकर्षक रंगोली से लोग मंत्रमुग्ध रह गए। कार्यक्रम के सफलतार्थ कामठी प्रधान डाकघर पोस्टमास्टर जाकिर हुसैन, संजय राउत सहित स्कूल स्टाफ और शिक्षकों ने सहयोग प्रदान कर सहकार्य किया। देश के chief of defence staff general Bipin Rawat, उनकी पत्नी और सेनाधिकारियों के दुखद निधन पर पूरा देश शोक में डूबा है। ऐसे में ड्रैगन पैलेस टेंपल में आयोजित सुबह के बुद्ध वंदना के पश्चात पाँच मिनट के लिए हेलीकॉप्टर क्रैश में मारे गए जनरल बिपिन रावत, उनकी पत्नी और सेना अधिकारियों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस मौके पर ड्रैगन पैलेस टेंपल के प्रमुख तथा पूर्व राज्य मंत्री एडवोकेट सुलेखा कुंभारे ने बिपिन रावत को श्रद्धांजलि देते हुए कहा कि वे देशवासियों के लिए प्रेरणा स्रोत हैं और उनकी कार्यशैली पूरे देश के लिए मार्गदर्शक साबित होगी। जहां एक तरफ विधान परिषद चुनाव के नागपुर की सीट के लिए कुल 560 में से पाँच मतदाताओं ने मतदान किया, वहां कन्हान के मतदान केंद्र में 100 प्रतिशत मतदान सफलतापूर्वक एवं शांतिपूर्वक संपन्न हुआ। लेकिन इन दिनों कन्हान के राजनीतिक गलियारों में अफवाहों का बाजार काफी गर्म है। इन्हीं अफवाहों में कहा जा रहा है कि कहीं मतदाताओं पर धन की बारिश हुई तो कहीं सिर्फ नाराजगी हासिल हुई है। यहाँ तक कहा जा रहा है कि नाराज मतदाताओं को किसी ने पूछा तक नहीं। कांग्रेस की ओर से शुरुआत में उम्मीदवारी लेने वाले छोटू भोयर को अंत में कांग्रेस हाईकमान ने दरकिनार कर निर्दलीय मंगेश देशमुख को समर्थन जताया। वोटों का बंटवारा होने की संभावना के बारे में बातें हो रही है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार तथा पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले को अपनी ही पार्टी के 330 से भी ज्यादा मतदाताओं का मतदान एवं पार्टियों के मतदाताओं से 70 के आसपास मत मिलने की संभावना के चलते बावनकुले की जीत लगभग निश्चित होने की संभावना प्रकट की जा रही है। कन्हान से भाजपा उम्मीदवार बावनकुले को लगभग 15 वोट मिलने की संभावना है। अगर बावनकुले जीतकर आते हैं तो लगभग 400 वोट लेकर चुनकर आने की संभावना है। नागपुर विधान परिषद हेतु सावनेर तालुका के सावनेर व खापा नगर पालिका के तिरालीस के तिरालीस मतदाताओं ने मतदान किया। ज्ञात हो कि नागपुर विधान परिषद चुनाव में मुख्य उम्मीदवार भाजपा के चंद्रशेखर बावनकुले और मंगेश देशमुख थे। अहम वक्त पर कांग्रेस हाईकमान ने रविंद्र भोयर को पीछे हटाने का निर्णय लिया था। उम्मीदवारों का भाग्य अब सावनेर तहसील में सावनेर नगर पालिका के 23 तथा खापा नगर पालिका के 20 मतदाताओं ने मतदान कर तय कर लिया है। चुनाव अधिकारी प्रताप वाघमारे की उपस्थिति में शांतिपूर्वक तरीके से मतदान संपन्न हुआ। मतदान केंद्र पर भाजपा मतदाताओं के साथ साथ कार्यकर्ता में भारी उत्साह नजर आया, तो वहीं कांग्रेस मतदाता मतदान की पूर्व संध्या पर अपने पूर्व उम्मीदवार रविंद्र भोयर की जगह निर्दलीय मंगेश देशमुख के लिए मतदान करने के हाईकमान के फरमान के कारण स्तब्ध अवस्था में नजर आए। शुरुआती दौर में इस चुनाव में कांग्रेस व भाजपा के बीच कांटे की टक्कर होने के आसार दिखाई दे रहे थे, इसलिए भाजपा ने जिले के अपने सभी मतदाताओं को सुरक्षित स्थानों पर रवाना कर दिया था, जिससे उन मतदाताओं से कांग्रेस उम्मीदवार या नेतागण संपर्क न कर पाए। ये रणनीति असरदार साबित हुई।
नागपुर महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने शुक्रवार को बगैर मास्क के घूमने वाले 22 गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और उनमें से प्रत्येक से पाँच सौ रुपए के अनुसार ग्यारह हजार रुपए का जुर्माना वसूला। पिछले कुछ महीनों में मनपा की टीमों ने बयालीस हजार से अधिक नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और अब तक एक करोड़ चौरानवे लाख रुपए जुर्माना वसूल किया गया है। शहर में मामले कम जरूर हुए हैं, लेकिन कोरोना वायरस से संक्रमण का खतरा अभी टला नहीं है। अब भी अनेक जगहों पर नागरिक सामाजिक दूरी बनाए रखने और मास्क पहनने के नियमों की धज्जियां उड़ाते हुए नजर आ रहे हैं। इसके चलते उपद्रव खोजी दल द्वारा इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। ऐसी हरकतों से वे खुद के तथा खुद के परिजनों के स्वास्थ्य के साथ साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं।
तो NAGPUR HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।